हेलो गाइज वेलकम टो माई चैनल मैं हूं रिचा मैं आज आपके साथ एक रिव्यू शेयर करूंगी जो है बायो टिक बायो पपाया टैन रिमूबर स्क्रब है यह बहुत ही अच्छा स्क्रब है इसके आप जब भी आप जब आपके टैनिंग हो रखी होगी आप कहीं से भी रिमूब कर सकते हो अपने स्क्रब करके और टैनिग भी अच्छा से आपके जितने भी बाइट है ब्लैक हैट सोंगे वह भी इससे रिमूब हो जाएंगे निकल जाते हैं आप इसको टू वार अपलाई करना है आपको दिन वार में मन्त बीक में आपको टू वार इसको यू रिमूब बाइटिक अडवांस अयोवेदा निकल जाती है और ये इसका नेट वेट है 75 ग्राम और ये सब्सक्राइबर 2018 मैनिफेक्ट्रेंड डेट है और 199 का यह बैसे मार्केट में मिलेगा नहीं तो आप ऑनलाइन से खरीच सकते हैं तो ऑनलाइन में आपको कम का पड़ेगा उज़र से लेंगे तो बाय करेंगे तो बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि हर्वाल प्रोडक्ट है हर्वाल प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा होता ही है और इसको आप इसके जो शॉप है और सॉप ऑनलाइन एट इस पे लिखा हुआ है वहां से आप खरी सकते हो कितनी अच्छी पैकेजिंग में आता है और इंज और ग्रीन पैकेजिंग है इसकी और यह पापाया का है तो ब पानी के साथ करना है और ज्यादा अगर आपका सूख जाता है तो आपको वाटर को यूज करना है तो यह 100% आवबेदिक तो है ही और इसकी पैकेजिंग कितनी ब्यूटिफुल सी है और अंदर से इस तरह की पैकेजिंग है अगर आप इसको फेक भी देते हैं इस काड़ बोर इस पे भी सारा कुछ इस पे मैंशन है आप यहां से सब कुछ ट्राइ कर सकते हो मतलब अगर भूल जाए तो इस पे है सब लिखा हुआ कितना वेट है कैस किस तरह इसको यूज करना है यह भी सब हैं यही सब इसमें लिखा है और इसमें सब मैंशन है इसको आप इधर से य था इसको आप इसको आप आप यह देखिए और चोटे चोटे पार्टिकल्स है इसमें गैन्वल्स बहुत ही छोटे छोटे हैं तो आप इसको आराम से कीजिए और आराम से हो जाएगा यह तो चलिए देख लेए इसको अप्लाई कैसे करना है कितनी ब्यूट्यूफिल पैकेजिग इसको वाइट ग्रीन का एकेजिग है तो चलिए देखते हैं इसको अप्लाई कैसे करना है तो पहले हम लोग अपने ऐस को बैटकर लेंगे यह रोज वाटल है लेकिन इसमें रोज वाटर बढ़ा नहीं है इसे मैं वाटर भर रखा है अच्छे से वेट कर दीजिए अपने फेस को और इसको अपलाई कर लीजिए देखे मेरा फेस बिल्कुल क्लीन था मैंने बिल्कुल फेस वास करके आई हूं आप जब भी कोई स्क्रब करते हैं या फेस पेक लगाते हैं तो हमें स आपको फेस वाश करके ही क्लीन फेस पर ही आपको अपलाई करना है जो भी चीज आप अपलाई करें चाये फेस स्क्रब हो या फेस पैक हो तो आपको सारी चीजों को अपलाई करने से पहले आपको फेस को वाश करना है आपकी टैनिंग इसे बिल्कुल हट जाती है और आप बहुत ज़दर डल है तो भी ठीक हो जाए अगर आप नहीं बनाना चाहते हैं जो टैनि वाले होते हैं वह नहीं यूज़ करना चाहते हैं अब बहुत ही लेजी है तो उनके लिए यह बहुत ही अच्छा आप्शन है आप यह ट्राइ कर सकते हैं अब समर्ज का टाइम है तो बहुत जल्दी यह ड्राइ हो जाता है अच्छे से स्क्रविंग करनी है इसके बाद आप वाश कर लीजिए जहां इस एरिया पर आपको बहुत जादा हो अगयरा और टैनिंग हो जाएगा आपकी तैनिंग भी निकल जाएगी तैनिंग भी दूर हो जाएगी इस पे लिखा है कि आप इसको रोज भी कर सकते हैं लेकिन यह इसक्रव है इसलिए आप इसको रोज मत पिर्ब करिए अगर रोज करना चाहते हैं तो एक तेमेटो के साथ आप इसको तमेटो पे थोड़ा सा नी डालिए और उसको यूज कर सकते हैं तैनिंग हटाने के लिए इसक्रव आपको सिर्फ अब्दे में टूरू टाइम ही करना है दो बारी अपलाई कर सकते हैं आपलो ने लिवस पर ही कर लेती हूं दोनी के आद मिलती हो आपसे तो मैंने फेस बॉस कर लिया है देखिए आप खुद भी देख सकते हो डिफरेंस कितना अच्छा उससे एकदम से टैनिंग निकल जाती है आप लोग ब्लीप करिएगा इस चीज को बहुत अच्छे से टैनिंग अगर आपकी ब्लेक हैट्स बहुत ज्यादा है तो उनको निकल लगता है लेकिन आप एक से दो बार अप्लाई करेंगे तो निकल जाएंगे अप्ते में दो बार आपको जरूर लगाना है तो फ्रेंड्स आप लोग ने देख लिया है कि मैंने किस तरह से इसका रिव्यू क किस तरह से आपको अप्लाई करना है यह मने बता दिया और मेरे वीडियो थोड़ा भी आपको helpful लगता है थोड़ा भी अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करिएगा और सब्सक्राइब कीजिए और फैंबली मेंबर्स के साथ और अपने फैंड्स के साथ शेर कीजिए मे प्लीज अगर आप मेरा नया चैनल पर नया आया है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए और बैल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा कि आपको मेरा नया वीडियो जब भी मैं अपलोड करू तो आपके पास नोटिफिकेशन बेल पहुंच जाए और आप नया वीडियो मेरा दे तो चली फैंस बाइ